अस्सलाम वालेकुम जी। सो, मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने जेसन होपी की वेबसाइट से बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स ट्राई किए होंगे और उनको illustrator में ड्रॉ करने की भरपूर कोशिश की होगी। सो अगर आपने कोशिश की है सो आपको illustrator की बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी and you would be capable to design whatever you want to. इसके अलावा हम कुछ नई चीज़ों की तरफ आते हैं। अभी तक हम शेप्स और जो बेसिक चीज़ें हैं उनको अभी तक सीखने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन थोड़ा सा आर्टिस्टिक चीज़ों को देखने की कोशिश करते हैं कि ब्रश टूल को इस्तेमाल करते हुए आप लोग कुछ आर्ट वर्क्स कैसे बना सकते हैं, आप मुख्तलिफ़ ऑब्जेक्ट्स को ब्रश टूल यूज़ करते हुए कैसे ट्रेस कर सकते हैं, पेन टूल से कैसे ट्रेस करते हैं उसको भी हम देखेंगे, लेकिन स्पेसिफ़िकली थोड़ा सा ब्रश टूल को देखते हैं। तो यहाँ पे जो आपके पास एक टूल पैनल है, इसमें आपको एक ब्रश टूल नज़र आएगा, ठीक है, पेंट ब्रश टूल। आप अपने कीबोर्ड से बी को प्रेस करके भी इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अगर मैं अपने आर्ट बोर्ड के ऊपर आता हूँ, आप अपने माउस को यूज़ करके या आप ग्राफिक टैबलेट को यूज़ करके आ, दोनों तरीक़ों से अपने ब्रश को इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मोस्टली जो लोग प्रोफेशनल आर्टिस्ट होते हैं they prefer to use the brush tool using their graphic tablets. तो अगर मैं यहाँ पे इस टूल को इस्तेमाल करूँ, so it's a very simple tool. जैसे आप लोग पेंसिल यूज़ करते हैं आ, अपने वाइट पेपर के ऊपर, या अगर आपने कभी विंडोज़ के अंदर पेंट ब्रश टूल का इस्तेमाल किया हो तो somehow it's a very similar concept. तो यहाँ पे जैसे आप पेंसिल से ड्रॉ करते हैं अपने पेपर के ऊपर, सो ऐसे ही आप अपने कैनवस के ऊपर, अपने आर्ट बोर्ड के ऊपर in a very similar manner आप लोग अपने ब्रश टूल से uh, कोई भी चीज़ ड्रॉ कर सकते हैं। तो दीज़ आर ऑल स्ट्रोक्स. अगर आप लोग यहाँ पे देखें तो मैंने अपना फिल नन किया हुआ है और मैंने यहाँ से स्ट्रोक अपना उसको ब्लैक कलर असाइन किया हुआ है। तो ये एक्चुअली हमारे स्ट्रोक्स हैं, इनको आप पाथ्स भी कह सकते हैं, ठीक है जी। तो अब यहाँ पे अगर मैंने इसकी प्रॉपर्टीज़ निकालनी है, इसकी डिफरेंट प्रॉपर्टीज़ हम देखते हैं जी, ब्रश टूल की कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ हम लोग सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इसकी जो ऑप्शंस हैं उसमें एक्यूरेसी और स्मूथनेस मिलेगी, जैसा कि इसको मैंने मैक्सिमम स्मूथनेस पे किया हुआ था। और अगर आप लोग गौर से देखें, अगर मैं अपने माउस से ड्रॉ करूं तो अगर मैं थोड़ी सी गलती कर भी देता हूं तो it will automatically make my path a very smooth one. ठीक है, जैसे आप लोग हाथ से ड्रॉ करते हैं या अपने माउस को यूज़ करके ड्रॉ करते हैं तो बिल्कुल एक्यूरेट लाइंस कभी-कभी ड्रॉ नहीं होती, समहाउ थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है। So it will make your line a very smooth one. ठीक है, अगर आप चाहते हैं कि मुझे बिल्कुल एक्यूरेट लाइन मिले, जैसा मैं ड्रॉ कर रहा हूँ वैसी ही मुझे लाइन मिले, तो आप अपनी इस बार को बिल्कुल एक्यूरेट पे सेट कर सकते हैं और उसके बाद आप जब ड्रॉ करेंगे तो आपको बिल्कुल एक्यूरेट पाथ्स मिलेंगे, जैसा कि ये आप देख सकते हैं। ठीक है, वो इन पाथ्स को अब स्मूथ नहीं करेगा, बिल्कुल इनको एक्यूरेट रखेगा जैसा कि आप उसको ड्रॉ करें। तो बाय डिफ़ॉल्ट इसको मिडल में सेट किया जाता है ताकि बिल्कुल भी स्मूथ ना करे, लेकिन समहाउ थोड़ी बहुत जो आपकी गलतियाँ होती हैं, आपका हाथ अगर स्लो चल रहा है तो उसमें अप्स एंड डाउन्स आ जाते हैं, तो आपके पाथ को स्मूथ कर दिया जाएगा वहाँ से, लेकिन बिल्कुल आ, इसको कोशिश वो करेगा कि नेचुरल वे में ड्रॉ किया जाए। इसके बाद अगर इसकी मज़ीद प्रॉपर्टीज़ को देखें, मैं इस पर डबल क्लिक कर रहा हूँ, इसकी मज़ीद प्रॉपर्टीज़ आ रही हैं। यहाँ पे एक और ऑप्शन है एडिट सेलेक्टेड पाथ। ठीक है, maybe this option is useful for you और मे बी नॉट। तो अभी तक हम जो ड्रॉ कर रहे थे, अगर मैं सबको डिलीट करूँ, जैसे मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, इस ऑप्शन को अनचेक, ठीक है, जैसे मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, मैंने एक पाथ ड्रॉ किया, मैं यहाँ से दोबारा ड्रॉ कर रहा हूँ तो ये सेकंड लाइन है, सेकंड पाथ है। ठीक है, ये थर्ड पाथ है, ये फोर्थ पाथ है। तो लेयर्स पैनल में जाके देखते हैं ये कैसे ड्रॉ कर रहा है। तो ये देखें, इसने चार अलग अलग लेयर्स मेरी जनरेट कर दी हैं। अगर हम लोग एडिट सेलेक्टेड पाथ को टिक कर दें और उसको बताएं कि मेरी जो आ, मेरा जो पाथ जहाँ पे एंड होगा, अगर मैं उस एंडिंग पॉइंट के विद इन टेन पिक्सल्स दोबारा से लाइन कंटिन्यू करूँ तो आपने उसी पाथ को कंटिन्यू करना है। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल इसको ट्राई करते हैं, let's see what are the results. ठीक है, तो यहाँ से अब आप लोग देख सकते हैं कि वो अलग से, मैं ऊपर वाले जो पाथ्स हैं उनको डिलीट कर लेता हूँ, आपको ज़्यादा अच्छा अंदाज़ा हो जाएगा। ठीक है, और अगर मैं इसको दोबारा सेलेक्ट कर लूँ और यहाँ से ब्रश टूल ले लेते हैं, लेयर्स पैनल में आते हैं, ये देखें अब इसने एक ही लेयर यहाँ पे जनरेट की है। इसका मतलब है कि अगर यहाँ से हमारी option edit selected path checked होगी तो हम लोग अपने पाथ को कंटिन्यू कर सकते हैं। So this option is may be useful in some cases. तो सपोज़ अगर आप लोग कोई कॉम्प्लेक्स शेप डिज़ाइन कर रहे हैं, for example you are drawing a face और आपको लगता है कि कुछ इस तरह से आप लाइंस ड्रॉ करके अपने फेस को ज़्यादा अच्छे तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं, या maybe you are designing another object और आपको लगता है कि मुझे पाथ कंटिन्यू करना ज़रूरी है, ठीक है, तो you can check this option. और अगर आपको लगे कि नहीं आ, मुझे स्केचेस ही चाहिए, मुझे लाइंस ही चाहिए, डजेंट मैटर कि वो उसको कंटिन्यू करता है या नहीं करता, मुझे सिर्फ आइडिया चाहिए, सो आप इसको जो सा है वो अनसेलेक्ट कर सकते हैं, इसको अनचेक कर सकते हैं। ठीक है जी, ये इसकी कुछ ऑप्शंस हैं। इसके बाद हम अगर इसकी मज़ीद डिटेल्स में जाएं तो हमारे पास ब्रश टूल एक ऐसा टूल है जिसमें इतनी वैरायटी है आ, कि you can not limit the variety of this tool. Unlimited variety है इस टूल के अंदर। आपको कुछ इसमें लाइब्रेरीज़ मिलेंगी ब्रश टूल की, आ, कुछ आप कस्टम ब्रश ब्रशेज़ अपने इस आर्ट बोर्ड से बना सकते हैं। और अगर आपको लगे कि आप इन शेप्स को यूज़ करके डिफरेंट और टूल्स को यूज़ करके अपने ब्रशेज़ जो बनाते हैं, you are not comfortable with them, आप समझते हैं कि जो आपके पास फ़िज़िकल एक वाइट पेपर है उसके ऊपर आप एक पेन से ड्रॉ करके, एक मार्कर से कोई स्ट्रोक लगा के आप उसको इंपोर्ट करना चाहते हैं अपने illustrator के अंदर, तो आप वो काम भी कर सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग ये भी देखेंगे कि आप अपने फ़िज़िकल जो स्ट्रोक्स होते हैं वाइट पेपर के ऊपर उसको अपने डिजिटल स्ट्रोक्स में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो आप लोग अपने ब्रश को यूज़ करके अपने फ़िज़िकल स्ट्रोक्स को यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। उसकी मदद से आपको स्केच ड्रॉ करना चाह रहे हैं, आप कलर्स करना चाह रहे हैं, तो you can also use your physical strokes. ठीक है जी, तो विंडोज़ में जाते हैं और यहाँ से जाके ब्रशेज़ को निकालते हैं जी। वेयर आर द ब्रशेज़, ये ब्रशेज़ हैं। ठीक है, तो बाय डिफ़ॉल्ट हम जिस ब्रश को यूज़ कर रहे थे वो ये था, और ये जो कैटेगरी है इसको हम कहते हैं कैलीग्राफी, सही। और ये आपको मुख्तलिफ और कैटेगरीज़ के ब्रशेज़ यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। कुछ पैटर्न ब्रशेज़ हैं, कुछ आपको आर्ट ब्रशेज़ नज़र आएंगे। So there are a number of varieties और नंबर ऑफ़ कैटेगरीज़। ठीक है, यहाँ पे आपको कुछ ये इसकी लाइब्रेरीज़ नज़र आएंगी। For example you want something artistic brush, और यहाँ पे आप कहते हैं जी आर्टिस्टिक इंक, सही। तो ये उसने कैटेगरी ओपन कर दी जी आपको। अब यहाँ से आप कोई भी स्ट्रोक चूज़ कर सकते हैं और उसके बाद अपने इसे ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है, तो आपको जिस तरह का भी स्ट्रोक चाहिए आप उसको अपने ब्रश से ड्रॉ कर सकते हैं। ठीक है जी, तो इसको हमने चूज़ किया स्ट्रोक यहाँ से और ये हमने स्ट्रोक लगाया, तो इसने इस स्ट्रोक को यूज़ किया जो हमने सेलेक्ट किया था। इसके अलावा अगर आपको कोई और पसंद है so you can choose any one of the stroke, उसको सेलेक्ट करें And yes, you can start with it, you can start writing with it, you can start drawing with it. इसके अलावा आपको और यहाँ से बड़ी इंटरेस्टिंग लाइब्रेरीज मिलेंगी। डेकोरेटिव में जाएं तो डेकोरेटिव स्कैटर, ठीक है, देखते हैं जी ये किस टाइप के ब्रशेज़ हैं। So let's select any one of them और ड्रॉ करके देखते हैं। So maybe this, yes, this is a scatter brush. तो हम इसकी डिफरेंट टाइप्स को देखेंगे कि स्कैटर ब्रश क्या होता है, आप ये कैसे बना सकते हैं, क्रिएट कैसे कर सकते हैं, आर्ट ब्रश क्या होता है, आप इसको कैसे बना सकते हैं, ब्रिस्टल ब्रशेज़ कौन से होते हैं। So there are number of categories, तो इन सब चीज़ों को हम देखेंगे। तो ये आपको स्कैटर ब्रशेज़ नज़र आ रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ से हम एक हार्ट लेते हैं और इसको यहाँ पे ड्रॉ करते हैं, ठीक है। सो, जब हम स्कैटर ब्रशेज़ को देखेंगे तो आपको लगेगा कि स्कैटर ब्रशेज़ तो क्रिएट करने बहुत ही आसान है। So if you want a number of hearts in your artwork और you want a number of stars, तो you can just select the scatter brush, अपने पेंट ब्रश को सेलेक्ट करें और उसके बाद यहाँ पे स्ट्रोक्स क्रिएट करें और इन जस्ट फ्यू सेकंड्स आपके जो आर्ट वर्क है उसके ऊपर स्टार्स ही स्टार हो जाएंगे और you will get the desired results. अच्छा जी, ये हमारे पास कुछ स्ट्रोक्स हैं, आप यहाँ पे इसकी लाइब्रेरीज़ को एक्सप्लोर कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा मैं आपको कुछ वेबसाइट्स बताऊंगा, कुछ और प्लेटफॉर्म्स बताऊंगा जहाँ से आपको मज़ीद कस्टम ब्रशेज़ मिल सकते हैं, वेरी इंटरेस्टिंग ब्रशेज़। और we will also explore some interesting personalities जो कि फ़ोटोशॉप के ब्रशेज़ में और illustrator के ब्रशेज़ में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और they are very much close to Adobe, और उनके लाइव सेशंस के अंदर और उनके जो आगे नई अपडेट्स आती हैं उसमें जो नए ब्रशेज़ इंक्लूडेड होते हैं, so they actually create brushes for Adobe. तो कुछ हम उन चीज़ों को एक्सप्लोर करेंगे। तो अभी के लिए आप लोग अपने ब्रश को चूज़ करें, डिफरेंट स्ट्रोक्स लगा के देखें, ठीक है। मेक श्योर कि आपका जो फिल है वो नन होना चाहिए और आपका जो स्ट्रोक है उसको आप ब्लैक कर सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट। कलर्स को भी हम देखेंगे कि टिंट्स वगैरह शेड्स हम कैसे सेट कर सकते हैं और आप अपने जो कलर्स हैं उनको कैसे चेंज कर सकते हैं, ठीक है जी। तो ट्राई द न्यू ब्रशेस, ठीक है, लाइब्रेरीज में जाएं, न्यू ब्रशेस ट्राई करें जो बाय डिफ़ॉल्ट आपको यहाँ पे नज़र आ रहे हैं, डिफरेंट आप स्ट्रोक्स ट्राई करके देखें और ब्रश की जो सेटिंग्स हैं इनको चेंज करके देखें and play with it. So see you in the next lesson. Thank you so much.